नमस्कास दोज़सों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर एक पहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है तो आएए देखतें क्या है यह है आपका 257 अमीनों की बहाली का बिग्यापन कोट से रद यह जो बहाली परक्रिया होने वाली हो रही थी जिसका की डिटेल मैं अभी नीचे बताऊंगा 297 अमीनों की बिहार में उसे रद कर दिया गया है तो आएए डिटेल में देखतें क्या है पटना हाइकोट ने अमीन के 297 पदो पर होने वाली निक्ति के लिए प्रकासित 18 नवंबर 2018 के बिग्यापन को निरस्त कर दिया है नय सीरे से बहाली परकिरिया शुरू करने का अदेश दिया है नियायमूर्थी जोती चरन तथा नियायमूर्थी अर्विंद सिर्वास्तव की खंड़ पीट ने गुरुबार को अबद किसोर की ओर से दायर अरजी पर सुनवाई के बाद यादेश दिया है अदालत ने अपने आदेश में बिहार अमिन संवर्ग नियामवली 2013 तथा बिहार अमिन कैडर अमेंडमेंट रूल 2016 के अलावा बिहार अमिन कैडर अमेंडमेंड रूल 2017 को निरास्त कर दिया है यह जो बहाली प्रक्रिया थी उसे निरास्त कर दिया गया है और यह बहाली प्रक्रिया को पुना नए सिरे से करने के लिए बोला गया है तो यह आप लोग देख लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है जो नवंबर में आया था उसा रद कर दिया गया है तो अभी नए सिरे से ब खबर निकल के आ रही थी आप लोग तैयारी में लगे रही है कुछ दिन में इसकी पुना भाली प्रक्रिया फिर से बेक्यापन प्रकासित की जाएगी तो इसको आप लोग देखिए अपने फ्रेंड के साथ सेयर कीजिए धन्यवाद